Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट के बारे में। भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और एविडेंस एक्ट की जगह लेने वाले तीन विधेयकों पर आई रिपोर्ट गृह मंत्रालय की संसदीय कमेटी में एक्सेप्ट कर ली गई है। इसके साथ ही विपक्षी सदस्यों ने भी अपनी असहमति वाले नोट भी सबमिट कर दिए हैं। इसके मुख्य बिंदुओं की अगर बात करें तो 27 अक्टूबर को हुई बैठक में कमेटी ने ड्राफ्ट रिपोर्ट को स्वीकार नहीं किया था। कुछ विपक्षी सदस्यों ने ड्राफ्ट पढ़ने के लिए और समय मांगा था। कमेटी ने उनकी मांग मान ली थी। इससे पहले कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम समेत विपक्षी सदस्यों ने कमेटी के अध्यक्ष ब्रजलाल से ड्राफ्ट पर फैसला लेने के लिए दिए गए समय को तीन महीने बढ़ाने का आग्रह किया था। सदस्यों ने कहा था कि चुनावी लाभ के लिए इन विधेयकों को उछालना सही नहीं है। ये विधेयक 11 अगस्त को संसद में पेश किए गए थे। अगस्त में ही इनसे जुड़ा ड्राफ्ट गृह मामलों की स्थायी समिति को भेजा गया था। कमेटी को ड्राफ्ट स्वीकार करने के लिए तीन महीने का समय दिया गया था। अब हम बात करेंगे इन विधेयकों से क्या बदलाव होंगे उसके बारे में। कई धाराएं और प्रावधान बदल जाएंगे। आईपीसी में 511 धाराएं हैं, इसके बाद 356 बचेंगी, 175 धाराएं बदलेंगी, 8 नई जुड़ जाएंगी और 22 धाराएं खत्म होंगी। इसी तरह सीआरपीसी में 533 धाराएं बचेंगी, 160 धाराएं बदलेंगी, 9 नई जुड़ेंगी, 9 खत्म होंगी। पूछताछ से ट्रायल तक वीडियो कॉन्फ्रेंस से करने का प्रावधान इसमें होगा जो पहले नहीं था। सबसे बड़ा बदलाव ये है कि अब ट्रायल कोर्ट को हर फैसला अधिकतम तीन साल में देना होगा। देश में पाँच करोड़ केस पेंडिंग है, इनमें से चार करोड़ चौवालीस लाख केस ट्रायल कोर्ट में है। इसी तरह जिला अदालतों में जजों के पच्चीस हजार बयालीस पदों में से पाँच हजार आठ सौ पचास पद खाली हैं। तीनों बिल जांच के लिए संसदीय कमेटी के पास भेजे गए हैं। इसके बाद ये लोकसभा और राज्यसभा में पास किए जाएंगे। अब हम बात करेंगे इससे होने वाले बड़े बदलावों के बारे में। राजद्रोह के स्थान पे देशद्रोह होगा। ब्रिटिश काल के शब्द राजद्रोह को हटाकर देशद्रोह शब्द आएगा। प्रावधान और कड़े किए जाएंगे। अब धारा 150 के तहत राष्ट्र के खिलाफ कोई भी कृत्य, चाहे बोला हो या लिखा हो या संकेत या तस्वीर या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किया हो, तो सात साल से उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान होगा। देश की एकता एवं संप्रभुता को खतरा पहुंचाना अपराध होगा। आतंकवाद शब्द भी परिभाषित होगा। अभी आईपीसी की धारा 124 ए में राजद्रोह में तीन साल से उम्र कैद का प्रावधान है। सामुदायिक सजा की अगर बात करें तो पहली बार छोटे मोटे अपराधों जैसे कि नशे में हंगामा करना, पाँच हजार से कम की चोरी करना के लिए 24 घंटे की सजा या एक हजार रुपए का जुर्माना या सामुदायिक सेवा करने की सजा हो सकती है। अभी ऐसे अपराधों पर जेल भेजा जाता है। अमेरिका और यूके में ऐसे कानून हैं। मॉब लिंचिंग की अगर बात करें तो मौत की सजा का प्रावधान इसमें होगा। पांच या ज्यादा लोग जाति, नस्ल या भाषा के आधार पर हत्या करते हैं तो न्यूनतम सात साल या फांसी की सजा होगी। अभी स्पष्ट कानून नहीं है। धारा 302, एक और 148 में कार्रवाई होती है। राज्यों के लिए नए कानून कैसे होंगे? सरकारी दावों के अनुसार बिल पेश करने से पहले व्यापक रायशुमारी की गई है। संविधान की सातवीं अनुसूची के अनुसार कानून व्यवस्था और पुलिस राज्यों का विषय है। समान नागरिक संहिता पर विधि आयोग के माध्यम से राष्ट्रीय बहस हो रही है, इसलिए आपराधिक कानूनों में बदलाव से पहले राज्यों से परामर्श के साथ देश में सार्थक बहस जरूरी है। अगर इन विधेयकों की बात करें तो इसकी पृष्ठभूमि के बारे में बात करना भी जरूरी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में एक साल पुराने तीन मूलभूत कानूनों में बदलाव के लिए ये बिल लोकसभा में पेश किए थे। सबसे बड़ा बदलाव राजद्रोह कानून को लेकर है, जिसे एक नए स्वरूप में लाया जाएगा। ये bill Indian Penal Code, Criminal Procedure Code और एविडेंस एक्ट है। सरकार की ओर से कहा गया है कि 18 राज्यों, 6 केंद्र शासित प्रदेशों, सुप्रीम कोर्ट, 22 हाई कोर्ट, न्यायिक संस्थाओं, 142 सांसदों और 270 विधायकों के अलावा जनता ने भी इन विधेयकों को लेकर सुझाव दिए हैं। चार साल की चर्चा और इस दौरान एक सौ अट्ठावन बैठकों के बाद सरकार ने बिल को पेश किया है। इन बदलावों के लिए पहली बैठक सितंबर 2019 में पार्लियामेंट लाइब्रेरी के रूम नंबर जी सेवेंटी फोर में हुई थी। कोरोना के दौरान एक साल तक इसमें कोई प्रगति नहीं हो पाई थी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.